नमस्कार, पंडित ज्ञान चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे वीडियोस, कुछ ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए लाभदायक साबित होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास और किस टॉपिक के बारे में हम बात कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, 16 जुलाई को साल का दूसरा चंद्र ग्रहण लगने वाला है। इस बार यह चंद्र ग्रहण गुरु पूर्णिमा के दिन 16 जुलाई को लगेगा। ऐसा दुर्लभ योग एक साल बाद बन रहा है। इससे पहले 1870 में ऐसा दुर्लभ योग देखने को मिला था। यह चंद्र ग्रहण पूरे तीन घंटे तक रहेगा। 16 जुलाई 2019 की रात करीब एक बजकर तीस मिनट से ग्रहण शुरू हो जाएगा और इसका मोक्ष 17 जुलाई की सुबह करीब चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, हिंदू धर्म में ग्रहण काल को काफी महत्व दिया जाता है। हिंदू पंचांग की माने तो इस बार चंद्र ग्रहण आषाढ़ शुक्ल पूर्णिमा की उत्तर पाषाण नक्षत्र में लग रहा है। यह चंद्र ग्रहण खंडग्रास चंद्र ग्रहण कहा जाता है। इस ग्रहण को लेकर कई तरह की मान्यताएं भी प्रचलित है। ग्रहण काल में प्रकृति के भीतर कई तरह के नकारात्मक और हानिकारक किरणों का प्रभाव रहता है। लिहाजा इस दौरान कई ऐसे काम हैं जिन्हें नहीं करना चाहिए। खास बात, ग्रहण सूतक के दौरान किसी भी तरह से शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। और आज की इस खास वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे कामों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें शास्त्रों में ग्रहण काल के दौरान करना एकदम वर्जित बताया गया है। यदि कोई भी व्यक्ति इन कामों को ग्रहण के दिन करता है तो उस व्यक्ति को कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, जो बहुत ही खतरनाक साबित होते हैं। दोस्तों, आइए जानते हैं कि वह कार्य जो आपको ग्रहण काल में भूल कर भी नहीं करने हैं। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार सूतक काल से लेकर ग्रहण खत्म होने तक किसी भी भगवान की मूर्ति को स्पष्ट नहीं करना चाहिए। ग्रहण के दौरान भगवान का मन में ध्यान रखना चाहिए। ध्यान रहे दोस्तों कि भगवान को भी ग्रहण के दर्शन ना हो, क्योंकि मंदिर के कपाट भी बंद कर दिए जाते हैं। सूतक काल के ग्रहण खत्म होने तक बाहर का खाना नहीं खाना चाहिए और बाहर घर के जाकर भी खाना पीना नहीं करना चाहिए। साथ ही किसी अनजान व्यक्ति को भी, कोई भी हो, आपको कुछ भी खाने को उसे नहीं देना चाहिए। ग्रहण के दौरान कई लोग टूना टोटका करते हैं। अगर कोई भी दे तो उसकी जानकारी अपने घर पर अवश्य दे। साथ ही इस दिन मांस और शराब का सेवन भी आपको नहीं करना चाहिए। ग्रहण काल में गर्भवती महिलाओं को ग्रहण की छाया से एकदम दूर रहना चाहिए, क्योंकि ग्रहण की छाया आपको कुदृष्टि गर्भगृह पर पड़ सकती है और यह आपके बच्चे को खराब कर सकती है और आपके बच्चों की सेहत को नुकसान भी पहुंचा सकती है। ग्रहण काल में गर्भवती महिलाएं एक नारियल हमेशा अपने पास रखें और उसे अपने पास ही रखकर सोएं। शास्त्रों के अनुसार ग्रहण के दौरान स्त्री पुरुष ग्रहण की छाया से आपको बचना होगा।
इस दौरान संबंध बनाना अशुभ और परलोक में कष्टकारी माना गया है दोस्तों, तो ऐसा भूल कर भी आप ना करें। इस समय गर्भधारण से संतान पर बुरा प्रभाव पड़ता है और ऐसा शास्त्रों का मानना है, इसलिए शरीर, मन और बुद्धि में सामंजस्य बनाए रखना चाहिए। सूतक काल से ही ध्यान रहे, गरीब और असहाय व्यक्ति से अपने माँ बाप का अपमान ना करें, संभव हो तो इनकी मदद करें और इसे अपनी आदत बना लें। शास्त्रों में बताया गया है कि गरीब और असहायक अपमान करने पर शनिदेव की बुरी नजर आप पर पड़ सकती है। ग्रहण के दौरान नकारात्मक शक्ति बहुत ज्यादा हावी रहती है। इस दौरान इनकी शक्तियां बढ़ जाती है और यह शक्तियां किसी को भी नुकसान पहुंचा सकती हैं। बेहतर होगा कि ग्रहण के दौरान किसी भी सुनसान या शमशान जैसी जगहों से आप दूर रहें, वहां भूल कर भी ना जाएं। इससे आप पर इसका बुरा प्रभाव भी पड़ सकता है। दोस्तों, इन सभी बातों का आपको ख्याल रखना है। याद रहे, 16 जुलाई और 17 जुलाई की रात्रि आपको बिल्कुल लापरवाही नहीं करनी है, सभी कार्य नहीं करने हैं, इन सभी कार्यों से आपको बचना है। दोस्तों, आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें। आज की वीडियो में बस इतना ही, लौटेंगे एक नए वीडियो के साथ।